पब्लिक टीवी आपकी आवाद पुलवाव में शहीदों को लेकर हिंदू संगठोनों का गुस्सा चरम सीमा पर पहुँच गया है मुरदबाद में आज हिंदू महासभा के कार्यकरता अपने हाथों में नंगी तलवारे लेकर शहर के बीच निकल पड़े और बीच चौराहे पर आतंकवादी सरगना हाफिस साइद के पुतले को खंबे पर लटकाते हुए तलवारों से मार कर अपने गुस्से का इजहार किया हाथों में नंगी तलवार लेकर हिंदू संगठन के सेंखडों कार्यकरता मुरदबाद की सड़कों पर निकल आए ये लोग पाकिस्तान और आतंकी संगठन जैशे मुहमद के खिलाफ नारेबाजी करते हुए विरोध प्रदर्शन कर रहे थे मुरदबाद के सिविल लाइन चौराहे पहुँचकर पुतला फूंका इन कारेकरताओं ने जैशे मुहमद के पुतले को पहले तो एक खंबे पर लटकाते हुए फासी दी और फिर तलवारों से उसे सजाय मौत देते हुए भारत माता के जैकारे लगाते रहे पुलवावा में शहेद जवानों को हिंदू महासभा ने हाथों में तलवार लेकर एक संदेश देते हुए सरधांजली थी और कहा कि जब सैना जनता की रक्षा कर सकती है तो हम तलवार लेकर क्यों नहीं कर सकते सेना की रक्षा हमें करनी होगी सरकार से पाकिस्तान को जवाब देने की मांगी हिंदू महासभा ने कहा कि 24 घंटे में वो पाकिस्तान को समाप्त कर सकती है आज हमने पाकिस्तान जो घंटार है उसने हिंदूस्तान बियस्त स्यार्पीफ के चवारी चरॉम शहीत कर दिये उसको चताव नी दी लेकिन उसके सबज़ नहीं हो आज हमने जैशे महांमद को फासी दिये और उसको फासी देने के और दफनाने का भी काने किया लेकिन अगर उसके बाद भी पाकिस्तान को सफाया नहीं किया गया तो मामनिय प्रेदान मंत्री जी से सर्वन विदन कर दिये कि हमें एक एक फॉर्टी सेवन दे दे, हिंदु मासों का एक एक कारे करता जाके पाकिस्तान को इतना सफा कर देगे कि वहां की जड़ती भी काप उड़ेगी कि ये क्या हो गया जूद हिंदुस्तार is अबनेिद तल्वार निकाली है इस इसका क्या मकष़ ग्यार इं waving इन helping वें की उधे जिश वह उतन tại हन्डिश्दें करता थे कि उस देख ड़े छिश two hire और काष sweetheart कर सकते हैं अब तलवार लेकर निकलने के बाद जनता सड़कों पर उत्रेगी क्या जवानों की फुरुक्षा बोल जनता करने की सर्मून में जब आप यह देख लीजें कि कि हमारे पूरे हिंदुस्तान की सेवा खरती जह जब शहीद हुए हैं हमारे भाई उनकी लिए आप जंता ही सरकों पर उत्रेगी और तलवारों के साथ ही उत्रेगी यह हमारा खुला चेटावनी है खुला बादा है हिंदुमाजा जो कहती है वह कहती है